Jai Sai Ram everyone, welcome to मेरे साई। आशा करती हूँ साई कृपा से आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। और सच बताऊँ तो मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि आज आप सभी के साथ मैं शेयर करूँगी एक और सिद्ध मंगलम स्तोत्रम का अनुभव। खुशी इस बात का है कि मैं ये समझ पा रही हूँ, मुझे ये अनुभव हो रहा है कि आप सभी सिद्ध मंगलम स्तोत्रम का पाठ कर रहे हैं, चालीस दिन का व्रत कर रहे हैं और व्रत करने के बाद आप सभी की जो मनोकामनाएं हैं वो पूरी हो रही है। तो मुझे सच में सच में बहुत बहुत खुशी है इस बात की। जो मेरे साई परिवार के नए सदस्य हैं या फिर आज इस वीडियो के माध्यम से मेरे चैनल को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, अगर आपको जानना है कि सिद्ध मंगलम स्तोत्रम क्या है, ये वीडियो क्या है, किसके बारे में है, तो मैं आपको शॉर्ट में बता दूं कि सिद्ध मंगलम स्तोत्रम एक Miraculous स्तोत्रम है जिसे हम गुरु दत्ता को स्मरण करके, साईं को स्मरण करके करते हैं। और इसका पाठ करने से, इसका चालीस दिन का व्रत करने से आपके सभी वैध इच्छाएं पूरी हो जाती हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि कैसे क्या करना है, क्या विधि है, मैं डिस्क्रिप्शन पे दो वीडियो लिंक डाल रही हूँ, ठीक है। वो दो वीडियोस बहुत ध्यान से मन लगाकर दो तीन बार सुनिएगा। आई रिपीट, वो दो वीडियोस मन लगा के दो तीन बार ध्यान से सुनिएगा, आपके मन में जितने भी सवाल हैं ना, सब आंसर हो जाएंगे, ठीक है। तो आइए आज सुनाती हूँ एक नया अनुभव जो सिद्ध मंगलम स्तोत्रम से जुड़ा हुआ है और ये अनुभव हमारे साथ शेयर करती हैं रेखा जी। मैम बताती हैं कि गांव में इनका एक ज़मीन था, तो लैंड डीलर ने उस ज़मीन को ख़रीदने के लिए रजिस्ट्री किया और कहा कि फरवरी महीने में पेमेंट करेंगे। हुआ यूँ कि फरवरी महीने महीना बीत गया पर कोई पेमेंट आया नहीं लैंड डीलर से। और वो जो डीलर है ना, बहुत लेज़ी स्वभाव के हैं। जब भी सर उन्हें कॉल करते तो कभी उनका फ़ोन स्विच ऑफ मिलता, तो कभी वो अपना फ़ोन डाइवर्ट रख देते। मैम और सर को लगने लगा डर, दोनों यही सोचने लगे कि गलत इंसान के हाथों ज़मीन चला गया। अग्रीमेंट का डेट भी जहाँ पे मेंशन किया था कि इस डेट में पेमेंट करेंगे, वो डेट भी फेल हो गया पर पेमेंट आया नहीं। एक बार सर उस लैंड डीलर के पास गए सामना सामनी बात करने के लिए, तब वो डीलर ना एक्सक्यूज़ दिखाने लगे कि ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है, मैं बिज़ी हूँ, मुझे टैक्स देना है, मुझे जीएसटी देना है, उसमें खर्चा हो गया तो पेमेंट करने में डिले हो गया, ऐसा ऐसा वो एक्सक्यूज़ देने लगे, ठीक है। तो मैम ने हमारे चैनल से सिद्ध मंगलम स्तोत्रम के बारे में सुना था, तो वो डिसाइड करती हैं कि दोनों यानी मैम और सर दोनों मिलकर सिद्ध मंगलम स्तोत्रम का चालीस दिन का व्रत करेंगे, ओके। और सर मैम दोनों सिद्ध मंगलम स्तोत्रम का चालीस दिन का व्रत शुरू करते हैं नाइनटीन्थ मार्च से। और गुरु दत्ता और साईं से, मतलब साईं के सामने यही प्रार्थना रखते हैं, संकल्प लेते हैं कि हम दोनों हम दोनों बहुत प्रेम और विश्वास के साथ सिद्ध मंगलम स्तोत्रम का चालीस दिन का व्रत शुरू कर रहे हैं। चालीस दिन ख़त्म होने से पहले आप कृपा कीजिए ताकि लैंड डीलर हमें ज़मीन, हमें हमारे ज़मीन का जो पेमेंट है वो कर दे, जैसा कि एग्रीमेंट में लिखा है। ओके, फिर दोनों मिलकर बहुत प्रेम के साथ, विश्वास के साथ स्तोत्रम का पाठ करते हैं। मैम बताती हैं कि स्तोत्रम का पाठ किए उनको सिर्फ थर्टी सेवन डेज ही हुआ था और उसी दिन शाम को लैंड डीलर ने सर के अकाउंट में ज़मीन के लिए जो हाफ पेमेंट करना था वो कर दिया, ठीक है, थर्टी सेवेंथ डे में। ओके, और चालीस दिन, इसके बाद चालीस दिन का व्रत मैम ख़त्म करती हैं और फोर्टी फर्स्ट डे, ठीक है, इकतालीसवां दिन मैम और सर अपने सामर्थ्य अनुसार गरीब को भोजन करवाते हैं। और ऐसे ही सिद्ध मंगलम स्तोत्रम की कृपा से जो पेमेंट उनका अटका हुआ था, ठीक है, जो लैंड डीलर उनको पेमेंट नहीं कर रहे थे, वो पेमेंट फाइनली उनको कर देते हैं। तो ऐसा ही है सिद्ध मंगलम स्तोत्रम का चमत्कार, पावर इस स्तोत्रम का। ये आपके किसी भी वैध इच्छाओं को पूरी कर सकता है, ठीक है। आपको क्या करना है, प्रेम के साथ खाली इस स्तोत्रम का पाठ करना है, ठीक है। और मैं क्या कहूँ, अगर मतलब मैंने बहुत आ, आ, फल, मुझे बहुत फल मिला है इस स्तोत्रम से। इवन अगर आपको विश्वास भी नहीं है ना कि अगर आप डाउट में भी है ना कि वाकई में ये स्तोत्रम काम करता है क्या, तो उस डाउट को लेके भी आप स्तोत्रम को पाठ कीजिए। मैं हंड्रेड परसेंट अश्योर करती हूँ कि काम करता है। मेरे साई परिवार, आप यकीन नहीं करेंगे, मेरे पास ऐसे भी मैसेजेस आते हैं कि आप ये फालतू का प्रोपागेंडा कर रहे हैं, आ, इससे कुछ नहीं होता, मुझे कोई बेनिफिट नहीं मिला। ऑनेस्टली एक बात मैं कहूँ आप सभी को कि ये जो मैं वीडियोस बनाती हूँ, ये जो मैं सिद्ध मंगलम स्तोत्रम के बारे में प्रचार कर रही हूँ, आप सभी को बता रही हूँ, इससे मुझे क्या बेनिफिट मिलेगा आप बताइए। बेनिफिट आप लोगों को मिल रहा है और मैं, मेरा कोशिश यही है, मेरी यही कोशिश है कि आप लोग को बेनिफिट मिले, आप लोगों को साई कृपा मिले, ठीक है। तो कीजिए इस स्तोत्रम का पाठ, आप सभी के वैध इच्छाएं पूरी होगी। अगर आप मन चाहा कॉलेज में आपको एडमिशन नहीं मिल रहा है, इस मंत्र को पाठ कीजिए। अगर प्रमोशन चाहिए, इस मंत्र का पाठ कीजिए। कहीं से पैसा मिलना है, पैसा मिल नहीं रहा है, किसी किसी को आपने पैसा लेंड किया वो वापस नहीं कर रहे, इस स्तोत्रम का पाठ कीजिए। शादी नहीं हो रहा है, इस स्तोत्रम का पाठ कीजिए। अगर आप बेबी कंसीव नहीं कर पा रहे, इस स्तोत्रम का पाठ ज़रूर ज़रूर कीजिए। ऐसे बहुत सारे डिवोटीज़ हैं जिन्होंने यहाँ से स्तोत्रम के बारे में सुनकर स्तोत्रम का पाठ शुरू किया है and now they are pregnant, ठीक है। तो इस स्तोत्रम के बारे में मैं जितना कहूँ उतना ही कम है। तो खुद एक बार पाठ कीजिए मेरे साई परिवार और अपनी इच्छाओं पूरी कीजिए। तो आज के लिए इतना ही। आप सभी को इतना ही कहूँगी कि अगर वीडियो अच्छा लगा तो please like, comment and share. अगर अब तक मेरे साई परिवार के साथ जुड़े नहीं हैं तो जुड़ जाइए मेरे साई परिवार के साथ। और अगर आप भी अपना अनुभव मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप जानते हैं आपको क्या करना होगा। आप मुझे अपना अनुभव ईमेल कर सकते हैं, Instagram पे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, या फिर मेरे whatsapp नंबर में भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरा email ID, Instagram account ID और whatsapp नंबर तीनों ही डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है।
और अगर ये अनुभव अच्छा लगा तो मैं एक बार फिर से कह रही हूँ, प्रचार कीजिए साईं महिमा, इससे आप साईं की सेवा ही कर रहे हैं। मिलती हूँ बहुत जल्दी एक नए साईं अनुभव के साथ। टिल then, जय साई राम।